इतनी लौकियाँ होंगी घर में कि कभी भी Market से लौकी खरीदनी नहीं पड़ेगी। तो हमारी मेन खाद का नाम है। इस समय मेरा पूरा गार्डन लौकियों से भरा हुआ है। देखिए कितनी अच्छी लौकी हो रही है। और ये देखिए लौकी का साइज़ करीबन एक फीट से ऊपर होगा और ये मेरे छत के ऊपर लगी हुई है, गमले में मैंने इसको लगा रखा है। और बहुत ही आसान है लौकी को छत पे लगाना और ढेर सारी लौकी की हार्वेस्टिंग लेना। क्या आप चाहते हैं कि आपके घर में भी ऐसी लौकी हो? आपने लौकी का पौधा लगा रखा है तो क्या आपकी लौकी की बेल में ढेर सारे मादा फूल, Female flowers निकलते हैं? क्या आपको लौकी की बेल से इतनी हार्वेस्टिंग मिल जाती है कि आपको Market से कभी भी लौकी नहीं खरीदनी पड़ती? और क्या आपको Market से खाद खरीद के लौकी की बेल में डालना पड़ता है? तो आज मैं आपको आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर दूंगी। आपको मेरी बताए तरीके से कभी भी Market से लौकी नहीं खरीद के खानी पड़ेगी। आप लौकी के अंदर डालेंगे घर की फ्री की खाद, जिससे आपके लौकी के पौधे में ढेरों ढेर फ्रूटिंग होगी। इस वीडियो में मैं तीन आसान ट्रिक्स बताऊंगी जिससे आपके लौकी की बेल में आएंगे ढेरों ढेर Female flowers और वो सारे फूल फल में कन्वर्ट होंगे। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि लौकी के पौधे में हमें कौन-कौन सी खाद देनी चाहिए जिससे कि हमें ढेर सारी लौकी से फ्रूटिंग मिल सके। पहले हम इस लौकी की बेल के आसपास अच्छे से ढीले हाथ से गुड़ाई करना शुरू करेंगे। बहुत ही हल्के हाथ से हमें गुड़ाई करनी है। देखिए यहाँ पर लौकी की जड़ें भी निकल के बाहर आ रही हैं, बहुत डेलिकेट सी जड़ें हैं। ये देखिए ये छोटी सी जड़ बाहर आप देख रहे हैं। तो लौकी की जो जड़ें होती हैं वो ऊपर ऊपर ही होती हैं, तो बहुत ही हल्के हाथ से गुड़ाई कीजिए जिससे कि ये जो डेलिकेट जड़ हैं ये ख़राब ना हो जाए और आपका पौधा डैमेज ना हो जाए। की बेल में डालेंगे हम होममेड खाद जो कि मैं घर में बनाती हूँ। तो ये देखिए ये मेरी Kitchen waste compost है। जब भी मैं Kitchen waste compost बनाती हूँ उसके अंदर मैं अपने छत के सूखे और गीले पत्ते दोनों मिला देती हूँ। तो ये Kitchen waste compost और लीफ कंपोस्ट का मिश्रण है। Kitchen waste compost full meal होती है पौधों के लिए। इसके अंदर होता है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। साथ में ऐड करेंगे दो मुट्ठी Neem khali और एक बड़ी मुट्ठी राख। यहाँ पर राख बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं आगे आपको बताती हूँ। इसके बाद डालेंगे हम चूना। चूने को मैंने मिट्टी में मिक्स करके रखा है। चूना कैल्शियम का सोर्स होता है और जब कैल्शियम पौधे के अंदर पूरी मात्रा में होता है तो जड़ों को मिलती है स्ट्रेंथ, और जब जड़ें मजबूत होती हैं तो पौधे की ग्रोथ उतनी ही अच्छी होती है। अब इन सारी खाद को हम आपस में मिक्स कर लेंगे। अब ये बन गई है लौकी की पावरफुल खाद, जिसका असर बहुत ही लंबा होगा और ढेर सारी फ्रूटिंग देने में यही हेल्प करेगी। आपने देखा जैसे कि मैंने Kitchen waste compost डाली है तो Kitchen waste compost के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन होता है और नाइट्रोजन हेल्प करता है पौधे की ग्रोथ में, रूट डेवलपमेंट में। हमने अपनी खाद में Neem khali को मिक्स किया है। Neem khali का मेन काम है किसी भी तरीके की फंगस को पौधे की जड़ों तक ना पहुंचने देना और मिट्टी से रिलेटेड कोई भी अगर डिजीज़ है तो वो पौधे तक ना पहुंचे। खली निमेटोड्स पे भी बहुत ही अच्छी तरीके से काम करती है।
अब राख का यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि राख के अंदर होता है पोटेशियम, जो कि Female flowers की ग्रोथ को बहुत प्रमोट करता है। यानी कि जब भी आप राख का यूज़ करते हैं तो Female flowers यानी कि मादा फूल भारी मात्रा में लौकी की बेल पर आने लग जाते हैं। ये तरीका ट्राइड एंड टेस्टेड है, आप ट्राई करके देखिए, राख डाल के देखिए और फिर चेंज देखिएगा। आप एक हफ्ते के अंदर आपकी लौकी की बेल में ढेरों ढेर मादा फूल आने स्टार्ट हो जाएंगे। जो खाद मैंने आपको बताई है इसका मिक्सचर आपको हर पंद्रह दिन में एक बार अपनी लौकी की बेल में अच्छे से देना है। तो ये तो हो गई सॉलिड खाद की बात कि हमें कौन-कौन सी सॉलिड खाद अपनी लौकी की बेल में डालनी है, लेकिन यही सिर्फ काफ़ी नहीं है। लौकी की बेल की ग्रोथ के लिए एक इंपॉर्टेंट खाद और भी है जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहती हूँ, वो है छाछ। छाछ ऐसी चीज़ है जो कि आपके घर में फ्री में होती है। आप अक्सर घी बनाते समय जो छाछ बच जाती है उसका यूज़ आप लौकी की बेल में करेंगे तो आपकी लौकी की बेल में ढेरों ढेर फ्रूटिंग होगी। अब इस छाछ का यूज़ लौकी की बेल में कैसे करना है एक बार इसे देख लीजिए। यहाँ पर एक अनाउंसमेंट है, मैंने अपना एक नया कुकिंग का चैनल स्टार्ट किया है जिसके अंदर मुझे आप सबके सपोर्ट की ज़रूरत है। मैं डिस्क्रिप्शन में अपने कुकिंग चैनल का लिंक दूंगी, आप प्लीज़ उस चैनल पे जाके उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप सबके साथ अच्छी अच्छी नई नई रेसिपीज़ लेके मैं वहाँ पर आऊँगी। मेरी बनाई हुई रेसिपीज़ की स्पेशलिटी होगी कि हम मैदा यूज़ नहीं करेंगे, हम चीनी यूज़ नहीं करेंगे और बहुत ही कम ऑयल में कुकिंग करेंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।
तो मैं छाछ का यूज़ करती हूँ अपने गार्डन के अंदर एज अ liquid fertilizer. ये बेल वाले पौधों के लिए अमृत का काम करती है। मैंने इसके अंदर ऑलरेडी ये एक लीटर छाछ है, इसके अंदर मैंने आधा चम्मच काला नमक मिला के इसको मैंने एक हफ्ते से रखा हुआ है, अच्छे से फर्मेंटेड है। तो अब हमें इसको बेल वाले पौधों में हम डालेंगे। जब बेल वाले पौधों में राख और काला नमक, छाछ इस टाइप के कॉम्बिनेशन जाते हैं तो फ्रूटिंग बहुत ज़्यादा होती है। मैं आगे आपको दिखाऊंगी कि मेरे गार्डन में और लौकी कितनी फ्रूटिंग हो रही है, मैं वो भी आप लोगों को दिखाऊंगी। तो हम क्या करेंगे, मैंने यहाँ बाल्टी में पानी ले रखा है, ये करीबन दस लीटर पानी है और ये एक लीटर छाछ है, तो मैं इसके अंदर डालूंगी। और मैंने अभी खाद दी है, तो मैं मुझे पानी डालना, खाद देने के बाद आपको हमेशा पानी डालना होता है, क्योंकि जो भी खाद के अंदर अच्छे माइक्रोब्स होते हैं अगर आप पानी नहीं डालेंगे तो वो वहीं पे बर्न हो जाते हैं और उनका न्यूट्रिशन आपके पौधों को नहीं मिलता। तो एक चीज़ मैं आपको और बताऊंगी, छाछ हम क्यों डाल रहे हैं। छाछ हम इसलिए डालते हैं अपनी मिट्टी के अंदर, पहली बात तो मिट्टी की हेल्थ को बहुत इंप्रूव करती है। छाछ के अंदर अपने आप ही उसके अंदर बहुत अच्छे गुड माइक्रोब्स होते हैं जो मिट्टी में ऑलरेडी जो माइक्रोब्स हैं उसके साथ मिलते हैं, तो वो उनकी पॉपुलेशन मल्टीप्लाई होती चली जाती है और आपकी plants के लिए बहुत बेनिफिशियल है, plants की हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल है, plant की रूट डेवलपमेंट, ग्रोथ डेवलपमेंट में बहुत हेल्प करता है, plant फोटोसिंथेसिस बहुत अच्छे से करता है। छाछ के अंदर लिक्विड फॉर्म में नाइट्रोजन, फास्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम अच्छी मात्रा में होते हैं जो कि मिट्टी के लिए बहुत ही यूजफुल होते हैं।
छाछ को आप किसी भी अपने पौधे में यूज़ कर सकते हैं, एज ए कैल्शियम सप्लीमेंट आप यूज़ कर सकते हैं, मिट्टी की हेल्थ को अच्छा करने के लिए यूज़ करते हैं, कर सकते हैं। जहां आप देखेंगे छाछ का मिट्टी में ज़्यादा यूज़ होता है वहां की मिट्टी काली होती चली जाती है, बहुत फर्टाइल, बहुत भुरभुरी होती चली जाती है। तो देखते हैं छाछ को डालना कैसे है। ये है पानी, इसके अंदर मैं इस छाछ को अच्छे से मिक्स कर दूंगी। और क्योंकि अभी हमने खाद दी है तो मैं एक अच्छी क्वांटिटी में छाछ को डाल, हमने क्या है कि एक लीटर छाछ को दस लीटर पानी में डाइल्यूट किया है। आपने किसी पौधे में डाल सकते हैं। तो मैंने लौकी के पौधे को एक साल एक महीने के लिए वो न्यूट्रिशन दे दिया है जिससे कि ये लौकी का पौधा भर भर के मुझे फ्रूटिंग और फ्लावरिंग दोनों देगा।
तो आप भी छाछ का यूज़ लौकी के पौधे पे ज़रूर कीजिए। अब दूसरी बात आती है, क्या आपको पता है जब लौकी की बेल पे मादा फूल लगे होते हैं तो बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना चाहिए। अगर आप पानी बहुत ज़्यादा देते हैं, कीचड़ कर देते हैं, रोज़ पानी देते हैं, मिट्टी को सूखने नहीं देते, तो जो मादा फूल आए होते हैं वो झड़ जाते हैं, सूख जाते हैं। अब आपको पानी कब देना है ये आपको कैसे पता चले, तो मैं आपको चेक करने का तरीका बताती हूँ। मिट्टी को अपने हाथ में लेके देखिए, अगर मिट्टी आपके हाथों में, उंगलियों में चिपक रही है, यानी कि इसके अंदर पूरा पूरा पानी है, पूरा पूरा मॉइस्चर है, तो इस बेल को अभी पानी की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके हाथ में ऐसी लड्डू टाइप की मिट्टी बन जाए तो पानी यानी कि पूरा है, आपको पानी बिल्कुल भी नहीं डालना। इसके बाद अगर मिट्टी भुरभुरी हो जाए, हाथ में चिपके नहीं, अब आप अच्छे से डीप वाटरिंग कर दीजिए। डीप वाटरिंग क्या होती है आपको पता है? डीप वाटरिंग तीन स्टेप्स में होती है। जैसे कि आप एक बार पानी डालिए, जब पानी अच्छे से सोख हो जाए दूसरी बार डालिए, फिर तीसरी बार डालिए। इससे पौधे की जड़ों तक अच्छे से पानी पहुंच जाता है। अब हमने जान लिया कौन-कौन सी खाद हमें लौकी की बेल में डालनी है, चाहे लिक्विड फॉर्म हो चाहे सॉलिड फॉर्म हो। अब हम ये जानते हैं कि लौकी के पौधे को लगाने के लिए हमें कितने साइज़ का ग्रो बैग चाहिए। अगर आप छोटे गमले में लौकी के पौधे को लगाते हैं, यानी कि पंद्रह बाई पंद्रह या अठारह बाई अठारह के गमले में लौकी को लगाते हैं, तो ये जान लीजिए कि ये बात पक्की है कि आपके घर में बिल्कुल भी लौकी नहीं होगी। लौकी को उगाने के लिए गमले का साइज़ चौबीस बाई चौबीस होना चाहिए या हाफ ड्रम को यूज़ कीजिए, तभी लौकी का पौधा पनपेगा और फल को देगा। लौकी के पौधे को लगाने का यही सही तरीका है। तो देखा आपने, अगर आप इस तरीके से लौकी को लगाएंगे, जैसे कि मैंने खाद बताई है वैसी खाद को दीजिए, छाछ का यूज़ ज़रूर कीजिए अपने लौकी के पौधे के ऊपर। ये सारी organic खाद हैं, इनके डालने से लौकी के पौधे को कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, बल्कि उनकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो जाएगी और रिटर्न में आपको फ्रूटिंग बहुत अच्छी मिलेगी। तो इन बातों का ध्यान रख के अगर आप अपने घर में लौकी के पौधे को लगाएंगे तो आपको Market से कभी भी लौकी को ख़रीदना नहीं पड़ेगा, उल्टा आपके घर में एक्स्ट्रा लौकी ही होगी और घर की लौकी बहुत ही टेस्टी होती है। एक बार अगर मुंह लग जाती है तो बार-बार लौकी, घर की लौकी ही खाने का मन करता रहता है।
तो ये थी वीडियो पूरी लौकी के बारे में, जिसके अंदर मैंने लौकी की आपको जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी आप सबके साथ शेयर की। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बताइएगा कि आप कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं, और वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, जिससे कि उनके घर में भी इसी तरीके से लौकी हो सके। फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक हैप्पी gardening, बाय बाय। टमाटर लगाने का राइट टाइम आ चुका है। इस समय आप जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं कि आपके घर में ढेरों ढेर टमाटर हों, तो नेक्स्ट वीडियो मेरी डिटेल जानकारी होगी टमाटर के बारे में, जिसमें मैं डिटेल में गमले से लेके खाद के बारे में, कैसे टमाटर के बीज डालने हैं, सारे डिटेल में आपको जानकारी दूंगी। तो अगर आप इंटरेस्टेड होंगे तो नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर देखिएगा। तो आप भी अपने घर में ढेर सारे टमाटर ऐसे ही लगाइएगा। Happy gardening.